सर, हम सर्जिकल स्ट्राइक के लिए रेडी हैं और हमारा टागेट हफीज है सर, हफीज हिजबुल का कमांडर है और पिछले चार सालों में उसने हमारे 65 जवानों को शहीद किया है हफीज अभी P.O.K के कोटली में है उसने हमारे रिलीफ कैंप से चार डॉक्टर्स को किटनाप किया है सोसे से पता चला है कि कल राट की क्रॉस फाइरिंग में वो जखमी हुआ है ए टीम के चार कमांडोस कैप्टन राम के साथ मिशन पर निकल पड़े है यह सभी बेस्ट हैं सर कैप्टन राम हमारे आमी के सबसे उन्दा पैरा कमांडोस में से एक है आगे बढ़ो थैंक यू सर जैहिन मिशन ब्लैक बोर्ड इस आन इसर मिशन बड़ो आप जति कर गुप कि अछिछ कि अव़े से चकहला क handlar आति कि आतिक पर अबोर्ड भड़े कि अव़े एल आतिकुल हा, ही कर प्रोम ही छुल ही भी कर्गा नोल जर खजा खार दमी प्रोपारा को पाय्ट आप कर दो झाल मिशन आजादी इस मिशन का मकसद है आतंकवादियों के चंगुल से अपने देशवासियों को छुडाना टीम हाईली ट्रेंड पैरा कमांडोस लेट बाई कैप्टन रां ये असली मैदाने जंग है जहां जिंदगी और मौद के बीच बस एक चीज़ का फास्ता है एक खोली का हमारे कमांडोस को बेहत चिपते चिपाते दुश्मन के एरिया में खुसके उन्हें पॉइंट ब्लैंक पर शूट करना है इसके लिए जान भी जा सकती है सोल्जर्स अब हवे धीरिये धीरिये टेरिस्ट कैम्प में घुसकर अपने लोगों को छुडाना है ओके सर पी अलट बिवेर सर हमने दो टेरिस्ट को मार गिराया सर ओल क्लियर गुट न्यूज यह है कि हमने यहां का एरिया पुरी तरह सेक्योर कर लिया है हमें भारी मात्रा में बंप, ग्रिनेट्स और बाकी हत्यार मिले है ओवर अन आउट सर हुआ हुआ सोज़र्ज मुझेशी पावा रास्नमेड़ा है यह एक हिदन तनल है सर मैं भी आम कुछ नो यू स्टे दे मैं जा के देखता हूँ वी अलएट मेरे सिंगनल का इंतजान करना कर दो ला है श्ष्ष्ष्—Indianaamie. एंडिणामी. तुम लोग दरों मत. सब कुष ठीक हो जाएगा. Okay. Okay. Quiet! इसको दखाए! Calm. Shhh. I'll be back. Quiet. पहली बार हाफिस महम्मत को मारने के लिए कोई उसके इतने करीब आया है छोटी सी तनकाय के लिए इतना बड़ा रिस्क हम सब मरोगे सब के सब ये जमीन हमारी है और उसके लिए हम मिटने के लिए तयार है अगर मैं मर भी जाओ तो मेरे जैसे हजारों खड़े होंगे इस मिट्टी को अजादी दिलाने पहले तू जा पीछे सब को भिचता हूँ हुर्वा कि मैं है हुर्भा ए मैं एुछ ऊंर इस के सब भाज़ा तोेजर हुर्बस तोत्वड्ड़ने थिर्घक Ó tinha कर पया срав हुर्छ़ मैं अहिodel 6200 हुर्वर्ण पहुर्वको जहिन साब, साब, जहिन, उस टररिस्ट को तुम जिन्दा पकड़ कर यहां ला सकते थे, तो उसे मारा क्यों, I want an explanation, उससे हमें बहुत सी जानकारी हासिल हो सकती थी, सर, हम लोगों ने पूरा डेटाइक अठा किया है, और इससे दाधा जानकारी उसके पास नहीं थी, ये तैक करने वाले तुम कौन हो, सर, हमारे पास यही एक option बचा था, जिसके जरीए हमने message भीजा था, कौन सा message, अगर वो हमारी जमी पर आकर हम पर अटैक कर सकते हैं सर, तो हम भी कुछ कम नहीं है, अगर हम शान्थ हैं तो इसका मतलब यह नहीं कि हम कमजोर हैं, हम भी उनकी जमी पर जाकर उन्हें मार सकते हैं, क्या कहना चाहते हो तुम्हारी इस हरकत से तुवारा वो लोग हमला नहीं करेंगे क्या तरेंगे नहीं तो करेंगे नसर और यही मैसेज तो भीजाए मैंने तुवारा हम पर हमला करने से पहले सौ बार सोचेंगे ये मेरे सवाल का जवाब नहीं है, और याद रखना, इससे तुम्हारे इंक्वाइरी रुकेगी नहीं, और अगर ऐसा हुआ, तो तुम्हें पच्ताना पड़ेगा हिंदुस्तान की मिट्टी में पैदा होकर गंगा का पानी पीकर सैनिक बनाऊ सा अपने देश के लिए जान नियोचावार करने से पीछे नहीं हटूगा, और जहां तक इंक्वारी की बात है, तो कोई इंक्वारी मेरा जजबा कम नहीं कर सकते क्या कहा? मैं इंक्वारी के लिए तैयार हूं सा हुष हुष किसा लुक उसका लुक उसकी डेरिंग पहनी नजर ने ही दिल को घायल कर दिया उसकी हाइट उसकी परसनालिटी सोल्जर्स आर रिली हांसम एक मिनट एक मेन तुम किसी सोल्जर की बात कर रही हो ना? कैप्टन राम किसकी बात कर रहा है मैंनु लगता हो तैनु पसांद कर दी है कौन और कौन डॉक्टर है कुछ भी उसने बंदूक और बजूगा सिर्फ फिल्मों में देखी होगी और खुडी ने सब कुछ देख लिया ऐसा क्या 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 कहूं मैं तो फिदा ही हो गई मगर आगे क्या करना है कोई आइडिया नहीं जाके उसे बात कर इतना असान नहीं है ना पहले मुझे उसके दिल में क्या है ये पता लगाना होगा क्या मैंने कभी कहा कि मैं उसको प्यार करता हूं करने की क्या जरूरत है कल सुभा मैं उसे प्रपोस करूंगी डॉक्तर नंदी ने तुम आज गुलाब से भी जादा गुलावी लग रही हो कई दिनों से दिल में एक बात फुदक रही है आई लव यू बास आप दोनों की जोड़ी गुलाब का फूल और उसके कांटे की तरह लखी है नंदी नी ने आपको जल्दी पुलाया है इंकमिंग अल्द बैस थेंक्यू मेरे इंकमिंग डॉक्तर हरीश इसे बहुत तेस बुखार था पर मैंने से कमर्दर्ट की दवा द दो घंटे में फड़ फड़ाने लगेंगा डॉक्तर हरीश इंक्यों सो मच जानू सुई के पैसे वसूल ऐसी सुई में बार बार लगांगा अरे पागल हो गया क्या मैं बीमार हूं जो मुझे लगा रहा है डॉक्तर नंदीनी के पेशेंट को मैंने सुई लगा कर बचा ल नंदीनी डॉक्टर है तो मैं क्या प्लंबर हूं मैं तो कुत्ते बिल्ली का भी इलाज कर लेता हूं पहले अपना इलाज तो कर ले दिल दिया दर दिया हलो वह फराटी दार इंग्लिश बोलती है तो हूपन तो गुजराती बोलुचू ए सामड़ो रहे मैं उसे ऐसे प्र वह पहाड की चोटी पे काला कबुतर नाच रहा है तो बहुंते को बहुत तुम उसे कुछ कह ना चाती हूं यह आप्चली जहिन सब यह आप्चली आप यह आप यह कुछ सूरी है अब आपके साथ सेल्फी लेके फेस्बुक पर अप्लोड करूंगी क्योंकि मैं एक देश भगत हूँ अच्छा यह बताओ कि अप्लोड करने से देश भगत हो जाओगी तूम हाँ बिल्कुल सावित कर सकती हो हाँ चलो करो सेल्फी पोस्ट करने के बाद मैं उस पर यह लिख अबी नामी ने बचाय तो आल भी है लगता है आपने कॉम्पेटिशन में कोई और भी मार्केट में है अरे चेरकोट तू उसके साथ मेरी कंपेरीजन कैसे कर सकता है बॉस उसकी हाइड बढ़ी है मेरा दिल बढ़ा है बॉस वो हीरा है अगर वो हीरो है तो हुई हीरो नो आप पाच्यो उसकी कड़क बॉडी देखो बॉस उसकी कड़क है हाथो तो मेरी डंबर की सड़क है बिल्कुल काली काली तुम्हारी तरह मुझे भी अपने देश पर बहुत गर्व है इम प्रावड इंडियन अम्शा बदेवे तुम्हें नैशनल सॉंग पता है वंदे मा अम्दे मातरम वंदे मातरम सुझाव तोके अपना फोन दो कम सेलफी और देश भक्ति दोनों में बहुत फार्क है आज मैं इसके बैंड बजाता हूँ मेरी बज़ गई मेरी बजाता हूँ मेरी बादान मेरी बजाता हूँ मेरी बजादा वहाद है या जल्वी यह पक्डू excuse me hi hi can you please stand up okay क्या हुआ हरीश जानू नंदीनी ने मारी एंट्री गुमर्चिक टाकड़्चिक गुमर्चिक टाकड़्चिक यह ले पकड़ भी आता हूं I'm coming and coming सूचे बकुडी वह पत्थर यहां रखोगे प्लीज नंदू हाँ थैंक्स बोलने के जरुवत नहीं है थैंक्स तो गहरोखोक आ जाता है हम तो दिल्वाले है हाँ विश्मी लग हाँ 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 वन्दे मातरम वन्दे मातरम वन्दे मातरम वन्दे मातरम तुम्हारी आवाज बहुत सुरी लिए अक्चली स्कूल के दिनों से ही मुझे गाने का बड़ा शौक था उस दिन तुमने अचानक से पूछ लिया तो नहीं गापाई काफी अवार्ड मिले हैं मुझे आप एक सेल्फी हो जाए कल रही थी ना वो सेल्फी तो मैंने कल ही पोस्ट कर दी थी देखो हम दोनों कितने अच्छे लग रहे हैं कितने लाइक्स मिले हैं हम दोनों की जोड़ी कमाल लग रही है ना यह कॉमेंट में क्या लिखा है शाद मेरे बारे में कुछ हरिष मेरे बारे में लिखा याया अध्मामी जैन सर जी चाहदी मुबारक हो किस की तेरी डॉक्टर नंदीनी के साथ सही बोला बैंगलोन मेरी शादी है आईटीसी गार्डन या होटल ताजबुक करने वाला हूं बहुत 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 दिया है दो हजार भारतियों को इन्विटेशन दिया है वेचर नॉनवेज खाना होगा और कॉक्टेल पाटी भी और अफकोर्स तुमारे लिए नॉट इंटिन स्टाइल का बढ़िया पंजाबी खाना भी होगा इतना अरेंजमेंट कब किया यह तो बताओ पाजी अरे अरेंजमेंट तुम करो गैंपाजी मैं थोड़े ना करूँगा मुझा कर रहे हो पाजी आपके लिएक लेटर है वे आगया बाजी वाले टेंट से लव लेटर आगया वो दोनों मिलके डॉक्टर डॉक्टर खेलेंगे थैंक्यू जोर सपड़ो सर आमें भी तो बताओ उस लेटर में क्या लिखा है रेटर लगता है लेटर वो जाधा इरोमेंटिक है पॉर ज़ी पढ़ कर दो एक टाना अअ कि आइ वो, वो, वो वो, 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 वो जाचू पापा लो जो क्या हुआ था इट्स क्लियर हे कमिटेट सूसाइड मेरे भाई की किसी के साथ दुश्मने नहीं थी और ना यह वह कायर था कि वह खुद कुशे कर ले क्या हुआ था राम मैं जानता हूँ तुम दोनों कितने करीब थे I understand वो मेरी बहन का सुहाग था investigation के दौरान में वह मौजूद था let's be practical राम चीजों को और complicated करने से क्या फाई होने के नाते मुझे पूरा हक है यह जानने का कि मेरे बड़े भाई के साथ क्या हुआ था practical होकर बात करूं तो मैं तुमसे request नहीं कर रहा पूछ रहा हूं what happened सर हमारे पास code का order है हमें building तोड़नी पड़े जो अफिसर हमसे पंगा लेता है वह आंदा कभी दिखाई नहीं देता है अगर तुम में से कोई अन्याई भी जिन से कापता है न्याई के ऐसे महान देवता है वो कौन है भे तू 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 यह इंट्रोडक्शन देने की मुझे कोई जरूरत नहीं तेरी इतनी आउकाद नहीं है कि तू मुझे जान सके शायद तो यह नहीं जानता कि मैं कौन हूँ तो वो गुंडा है जो जमीन हडब कर उसी जमीन पर बिल्डिंगे बनाता है ऐसी जगा ट्रांसफर करूंगा कि पीने को पानी भी नहीं मिलेगा अगर हिम्मत है तो आगे बाढ़ पांच साल पाउर में रहकर जब तुझमें इतना घमंड आ सकता है तो सोज अथावन साल पावफुल पोस्ट में रहने वाले मुझमें कितना घमंड होगा सुना इंस्पेक्टर गवर्मेंट ओफिसर्स की ड्यूटी में रुकावट और उन्हें धंकाने के जुर्म में इसे अंदर डालो पागल हो गया क्या एक बार और सोच ले सोचना तब पड़ता है जब घलत काम करना हो सही काम करने के लिए सोचने की जरुवत नहीं पड़ती कुछ दिनों बाद वो कॉर्पोरेटर जेल से छूट गया और तुम्हारे घर के बाहर आकर हंगामा करने लगा तुम्हारा भाई बड़ा गुस्सेवाना था जब उससे इस बात का पता चला तो वो बदला लेने कॉर्पोरेटर के घर चला गया उसके सर पर खून सवार था उसने कॉर्पोरेटर की गंज से उसी को मार डाला मर्डर केस में उसे अरेस्ट कर लिया गया मैंने उसकी बेल करवाई और उसे घर ले आया और अगले ही दिन उसने खुद कुशी कर ली लोक इट्स अ क्लियर केस ऑफ सुसाइड पुलिस इंवेस्टिगेशन पूरी हो चुकी है पोस्ट मॉटम रिपोर्ट भी यही कहती है तुम्हारा क्या कहना है यह सुसाइड नहीं मडर है फिजूल की बात मत सोचो तुम ज्यादा इमोशनल हो रहे हो पूरा कमरा सुबूतों से भरा है सर वाट डियू मीन? एविडेंस नमबर वन भाई के पसनल कमरे के टेबल के बगल वाले पर्दे आज भी मुझे उन में से गांजे की बद्वू आ रहे थी इसका मतलब उस कमरे में जो भी रहा होगा उसकी हाइड सिक्स टू या सिक्स ट्री रही होगी एविडेंस नमबर टू भाई के कमरे में रखा हुआ बीन बैक उसमें असा निशान तभी आता है जब कोई भारी या लंबा इंसान उसका मतलब ये हुआ कि उस पर बैठने वाले इंसान का वजन लगभग सौ किलो होगा भाई को धूल पसंद नहीं थी इसलिए वो खिड़की के पास नहीं बैठते थे अगर बैठे भी होते तो उस पर इतना ग्याहरा गड़ा नहीं होता एविडेंस नमबर त्री ये बताईए कि आपको भाई के कम्प्यूटर पर किसी की उंगलियों के निशान मिले रिपोर्ट के मुताबिक तो किसी के नहीं मिले क्यों ? ना मुम्किन उस पर भाई के फिंगरप्रेंस तो मिल नहीं चाही थे इसका मतलब उस दिन किसी ने इस कम्प्यूटर का इस्तिमाल किया था और पोरे फिंगरप्रेंस मिտटा दिये थे लास्ट एविदेंस है भाई के गले में लगा हुआ फंदा आपने गांट पर गौर किया जिसने भी फंदा बांदा है वो लेफ्ट हैंडड़ था जबकि भाई राइट हैंड़ थे मुझसे इतनी बड़ी गलती कैसे हो गई सर हो सकता है कि ये चूख जान बूच कर की गई हो मैं आपके डिपार्टमेंट को दोश नहीं देता लेकिन बिना पुलिस के सपोर्ट के एक आईस आफिसर के मर्डर पर यू पर्दा डालना बहुत मुश्किल है राम इस केस को मैं पर्सनली इन्वेस्टिगेट करूँगा जल्दी से फोरेंजिक डिपार्टमेंट को इन्फरम करो मैं सत्यमूर्थी केस को रिइन्वेस्टिगेट कर रहा हूँ 6.2, 6.3 हाइट वाले सारे क्रिमिनल्स के नाम चाहिए मुझे एक्सक्यूज मी ये सर ये डॉक्टर रविंदर कहा मिलेंगे उनका ओफिस वहां है वहां थैंक्यू थैंक्यू राम डॉक्टर रविंदर से मिलने आया है मुझे डॉक्टर रविंदर से मिलना है रविंदर सर तो सर तो दो दिन की चुटी पर है सबस्राइब अमाय गड़ ये जयए वहाँ गोगोगोगो पिली यूज गोड़ ऑप है थैंक्या पक्यंदर पक्याइब कि भीणदर से मिलने आया था तो फिर मिले? नहीं, वो आज चुटी पर हैं क्या? डॉक्टर रविंदर राच चुटी पर है? किसी ने मजाग किया होगा नो वारियस, कम, I'll take you there मैंने कहा था, डॉक्टर यही मिलेंगे हाई दॉक्टर ये आइस ओफिसर सत्यमूर्थी के छोटे भाई है मेरे भाई आये सत्यमूर्थी की पोस्मूर्टम रिपोर्ट जो आपने बनाई मैंने पढ़ी अगर कोई लटक कर सुसाइड करता है तो उसके गले पर वी माक होता है अगर कोई जबर्दस्ती फंदा डाले तो ओ माक होता है मेरे भाई के गले पर ओ माक था रिपोर्ट तो सही है ना कहना क्या चाहते हो कोई कुछ भी कहेगा और मैं रिपोर्ट बदल दूँगा मैंने ये कब कहा ये तुम खुद कह रहे देखो तुम आर्मी आफीसर हो तो अपना दिमाग बॉर्डर पर लगाओ मुझे यहां भाषन देने के कोई जरूवत नहीं है सरो पोस्ट मॉटम होने के बाद ये रिपोर्ट बनाई गई है अगर तुम्हें कोई प्रॉबलम लग रहे है तो जाके पुलिस में रिपोर्ट करो मेरे पास तुमारी बकवास के लिए टाइम नहीं है अब तुम जा सकते हो बिना कुछ बोले भी तुमने बहुत कुछ बोल दिया मैं बहुत जल्द वापस आऊँगा कब उतर उड़ गया तुम कहां उड़ रही हो बात हो गई ताल में कुछ तो कला है बॉस नाइंटीन फॉर्टी सेवन का डालोग मारना बनकर लगा था यह दूस्ती बॉर्डर पे शहीद हो जाएगी बट इसके डेरिंग तो देखिया बॉस यह हॉस्पिटल तक आगया तो कितना नेगेटिव सोचता है यह हॉस्पिटल है उसका पेट खराब होगा इसलिए आया होगा किसमत भी आपका किसमत से साथ नहीं दे रही है और वो तो दिखने में सूपर मैं जैसा है और आप हो कि उसको पेशंट बोल रहे हो किना आप यह नंबर बॉस उसका नंबर रही है मैं फोन यूज नहीं करता है और यह ओम एड्रेस रेजिदेंस नंबर एनिधिंग घर शिफ्ट करने वाला आप एक नंबर के भोले भंडारी हो सबसे पहले शुरुवात होगी चैटिंग से चैटिंग के बाद फिर वाई भूला मता देश का जवाने इसले छोड़िया वरना उसकी जवानी बरबात कर देता कि कि मम्मी क्या हुआ बिटा रोक लो रहे हो पापा अच्छे नहीं थे यह किस ने कहा मेरे फ्रेंड्स बोल रहे है रे तू आओ कम बैठा कम पापा को सबसे जादा कौन जानता मैं जानती हूँ है ना और तुमारी माँ उन्हें नहीं पता नहीं पता मैं मुझसे जादा आप भी नहीं जानते तुमसे जादा नहीं जानता कि अच्छा तुम्हारे पापा के बारे में कुछ पूछो क्या वो बुरे आदमी थे नहीं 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 तो फिर चिंता क्यों करती हो चिंता मत करो तुम्हारे बापा हमेशा सच के लिए लड़ते थे दिशुम दिशुम करके जरूत मंदों की मदद करते थे तुम्हारे मुझे में कुछ भी कहें, मत सनना, भावी मैं समझ सकता हूं कि आप पर क्या बीट रही है, बागर प्लीज बढ़ाईजी क्या बाए किभाइया किसी चीज को लेकर परिशान थे, प्लीज सोच कर बदाईए क्या वो किसी के दबाव में थे या फिर कोई चीज उन्हें परिशान कर रही थी मुझे सिर्फ ड्राइवर की बेटी के बारे में पता है नमस्ते मैडम नमस्ते सॉरी बच्ची को हॉस्पिटल लेकर गया था इसलिए देर हो गई तुम बिल्कुल सही टाइम पर आयो शंकर थोड़ा और लेटा तो मज़ा आप बाते कीजिये मैं कॉफी ले आती हूं आजा आजा मेरे पास जो जो बेटा सोना तुम हॉस्पिटल गई थी कल राज चे मेरे धबया ठीक नहीं अंकल इसे बुखार था लेकिन अब ठीक है यहां वहां क्या देख रही हो हमारा घर इतना चोटा और आपका घर इतना बड़ा क्यों है अंकल चुपकर सर अफिसर है और त बड़े पर मेरे घर आते हैं तो उनके लिए जगाई नहीं होती है अगर तुम पढ़ा ही करोगी और मेरी तरह ऑफिसर बनोगी तो तुम्हें इससे बी बड़ा घर मिलेगा सची मुची हम अच्छा यह बताओ बेटा तुम पढ़ना चाहती हो पापा पापा सुना अपने गर में बनाएंगे है ना पापा हां मेरी बच्ची फिर एक दिन अचानक हमें खबर मिली कि शंकर ने अपनी पत्मी और बच्ची के साथ सूसाइड कर ली है उसकी बेटी को कैंसर था कैंसर वो फाइनल स्टेज में थी बच्ची के इलाज के लिए जो रुपए लिये थे उ जब अपनी बेटी को बचा नहीं सका तो खुद आत्मा अध्या कर ली है शंकर और उसकी फैमिली की सूसाइड को लेकर वो काफी अपसेट थे उन्हें लगा बच्चे के इलाज के लिए रुपे ना होने की वज़ा से शंकर ने ऐसा कदम उठाया था वो उस बच्ची को ब बाते कमला अंटी के मुझसे सुनी मैं एक डॉक्टर भी हो बिटा उसने अपना ट्रीटमेंट अच्छे से नहीं कर वाया लेकिन क्यों उसके खरीबी उसे बचा नहीं पाई इसका मतलब कमला अंटी सही कह रहे थे अगर करीबों को कैंसर हो जाए तो वो बच नहीं सकते य एक दिन जब वो घर में नहीं थे तो कोई कॉर्परेटर घर में घुश कर हमें धमकी देने लगा और जब मैंने उन्हें ये बात बताई तो वो बहुत गुस्सा हो गये और गुस्से में उसके घर चले गए अगले तिन कॉर्परेटर के मर्डर के इल्जाम में पुलिस ने नौकरी से निकाल दिया गया भाईया उने बेल पर घर ले आए वो काफी अपसेट रहने लगे थे खाना खाईए तो मुझसे कुछ नहीं पूछोगी बिना पूछे मैं आपके दिल की बात जान जाती हूं मैंने उससे नहीं मारा आप कानून को अच्छी तरह जानते हैं मै मैं जानती हूं आपने कुछ भी नहीं किया है परिशानिया किसकी जिंदगी में नहीं आती एक दिन सब ठीक हो जाएगा चलिए खाना खाईए मैं तुम्हें कुछ बताना चाहता हूं पहले खाना खाईए बाते बाद में जब तक हम सो नहीं गए वो वहीं बैठे रहे उसके बाद अपने स्टडी रूम में चले गए सुबह जब मैं कॉफी लेकर गई तो वो मुझसे कुछ कहना चाहते थे मगर मैंने उनके बाद नहीं सुनी कितनी क्यूट लग रही है वो मेरा हाई सर्प्राइज तुम यहां कैसे तुम दोनों बैठकर बाते करो मैं कॉफी लेकर आती हूं ओके बाभी बाभी मेरा फोन देखा यह वाला तुमारा है ना इस दिस यूर फोन नहीं तो यह वाला मेरा फोन तुमारे पास कैसे है मुझसे जूट क्यूं बोला कि तुमारे पास फोन नहीं है चलो ठीक है माफ किया तुमारा फोन पुराना हो चुका है से लिए मैं नया लाई हूं एकदम लेटेस मॉडल है अनलिमिटेड टॉक टाइम भी है तेनक्यू मैं अपने फोन से खुछ्छ हूं प्यार से कोई कुछँ दे तो इंकार नहीं करते मैंने कदम वि मुझे नहीं चाहिए ब territ work, कितने प्यार से तुमारे लिए फोन लाई है नहीं लोगे तो उसे बुरा लगेगा ना भावी ने कह दिया ना तो रख लो अपना नया नमर भी सेव कर दिया है थांक्यू मगर भावी मुझे मेरा फोन तुम कॉफी पियो थांक्यू भावी बैठो कॉफी बहुत अच्छी थी तुम्हें देर हो रही होगी थैंक्स फॉर कमी मैं दुबारा आती हूं भावी थैंक्यू अ मैंने फोन पे फेस्बुक और वाट्सअप डाउनलोड कर दिया है अपनी फोटो भी फेस्बुक पर अपलोड कर दिया है अपना नंबर भी स्टोर कर क्या फोन कर ना या आप बाय बाय स्टोर कर दिया इस वाट्सपार आप प्लाइब कर दोजाएब दिया है हम 6.26.3 हाइट वाले सभी लेफ्ट हेंड़ क्रिमिनल्स की इंवेस्टिगेशन कर रहे हैं सर इन सारे लोगों का मुर्डर से कोई कनेक्शन नहीं है हमारे पास सुबूत है जब ये मुर्डर हुआ ये लोग वहां मौजूद नहीं थे और फयाज ली के सिवा शिवाजी नगर के सारे लोग यहां मौजूद हैं सर अगर सब यहां है तो वो क्यू नहीं है उसे भी बुला फोरण हम पूरी कोशिश कर रहे हैं मुझे ये सब excuses नहीं चाहिए उसे बुलाओ I don't care how you do it ओके सर अज़ भाई का इंतिकाल हो गया बोलके किसी ने पोस्टर लगाया है ये कौन है वो दो मिनट बात कर सकता हूं तेर से बाई से बात करेंगा हाँ कौन है तो तेरा प्लड कुर्प क्या है ओ पॉजिटिव यहां पर ओ पॉजिटिव ब्लड ग्रुप किसका है तुम दोनों इस तरह बाजाओ इसे खून की सरथ पढ़ने वाली है अब तो तुछ से बात कर सकता हूं तुआप उनके इलाके में आके हम कोई हूल दे रहा है कौन है बे तुशाने क्या बोला तु तुमारे इलाके में अकेला निहत्था खड़ाओं और तुम उसे हिम्मत की बात कर रहा है चूहे इलाके बदलते हैं शेयर शेयर होता है यह यह चोटे समाल राइसको यह यह पीजाने लाइसको रहाँ यह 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 य यह हैंडसम हट्टा कट्टा नौजवान है काले कारोबार हवाला ट्रेट मेटिंग का इलीगल बिजनस चलाता है हां में हां मिलाने वाले को साथ रखता है जो खिलाफ जाए उसे सीधा ऊपर पहुंचा देता है मुझे दो किसम के लोगों से सक्त नफरत है पहले जो मेरी बात नहीं सुनते और दूसरे जो मुझसे घद्दारी करते हैं करो या मरो एक साल के लिए अंडरग्राउंड हो जाओंगा बॉस तुझे मैंने बोला था ना तेरी मनुष्शकल मुझे कभी मत दिखाना इंक्वाइरी से पहले ही शिवाजी नगर के फयाज अली को किसी ने मार दिया येस समझ गया आ रहा हूं I think somewhere he is connected to your brother's case by the way तुम्हारे भाई का case अब CBI हैंडल करेगी सोचा तुम्हें बता दूँ स्क्राइब कि हुआ ही इस चैरा हुआ तुम्हें लोगों कहीं देखा है? करें दुमने कभी भी कहीं भी नू पर मैने कहीं तो देखा है वेर सअचो नुझब दूदेंटेशन अज्स टेलविजिन आजस्टी अज फोडिंग्स नो वेट वेर वेट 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 बेट आई तिंक वेर अज गैस जिस रास्ते से मैं आती हु न वहीं कहीं देखा है सुपब कम ना क्यों क्या तुम बजी हो सॉरी मैं तुम से पूछना भूल गया अ नो गुट कम एक एक अब हुआ भी मैं बाहर हुआ था लेकिन डोक्टर बना नन्दु के लिए आज देखना कैसे मैं नंदु को बर्थडे का सूपर सुपराइज देता हूं अबस्ते बॉस्त था निकल गई बॉस एक लड़का लड़की बाइक पे हो तो क्या वो लवर से क्या वो दोनों भाइबेन नहीं हो सकते आज कल तुम जेसो के हो जैसे भाइबेन भी साथ नहीं घूम सकते एक सजिन लोगो इनकी दो ब्रांचेज है एक मलेश्वरम और दूसरी जैनगर में लोगो यहा है तो इसका इस जिम से कोई नो कोई कोई कनेक्शन जरूर है direct he law agent Raways क्यों कि दोस्तौर 돼 मिन दोट्री थाल अश्री ड़ान नहीं पर नुग दोस्तौर मैं प्रफ्टी तुम थंसरी बात कर लृس आप नो इस मैं बात कर लोग ड़्या तूम्से कुछ कहना चाहता हूं, इस दो माइंड। तूम मुझे प्रपूस करने वाले हो। आप सॉरी। तूम्ही क्या लागा तूम अगर बताओ कि नहीं तो मुझे पता नहीं चलेगा कि तूम मुझे प्यार करती हो। मुझे पता है। मगर तुम्ही एक बात जान लेनी चाहिए। मेरी जिंदगी में और भी जरूरी चीजे हैं। मेरा लक्ष अलग है। मेरी जिंदगी में इन चीजों के बारे में सोचने की कोई जगे नहीं। मैं नहीं जानता कि ये सब कहां जाकर खत्मोगा। बाइयों के बीच के रिष्टे को, उन इमोशन्स को, तुम्हारे लक्ष को मैं अची तरह समझ सकती हूँ। In fact, मैंने अपनी फीलिंग्स तुम्हारे साथ शेर नहीं की। Probably, अगर मैं तुम्हारी जगा होती तो शायद यही करती। उसी तरह तुम्हें मेरी फीलिंग्स की करनी चाहिए। By the way, अभी तक तुमने बहुत कुछ कहां, मगर एक बार भी यह नहीं कहां। कि तुम मुझ से प्यार नहीं करते। पागल हो। एक मस्त जोक सुनाओ। सुनाओ ना बॉस। अभी बिजी हूं बाद में सुनाता हूं। यहीं पर रोग दो। क्योंकि उस जिम की एक ब्रांच यहीं पर है। ओके। विखे फुला। ओके। अंदरी, अपना फोन देना। मैं तुमारा GPS एक्टिविट कर रहा हूं। इसे ओफ मत करना हूं। देखा बॉस। क्यों जले पर पेट्रोल छिलागता है। टोंट वर्य। टेक के। समझ में याता वो कितने अच्छे दोस्त है। ठीक पॉजिटिव यार। हर एक दोस्त जरूरी होता है। बिल दे देना वरना बरतन दोने पड़ेंगे। बहुस ये वाली केसी है। डिखने में अच्छी है इसका नंबर निकाले। है डूट, वकाउट होगे क्या। या डूट जब चाहे। चाहे। हाब बोलेप अब हाई वो मेंबर्शिप के बारे में कुछ पूछना था एडवांस पांच हजार रुपे देने होगा उसके अगले महिने से हर महने आपको तीर हजार रुपे देने होगा इस समय हमारा अपर कल गए जिस आदमी की हमें तलाश है और जिसके हाथों में टाटू है वो इसी जिम में है अभी आया ओके कम फास्ट एक्सक्यूब में प्लीज थेंक यूब मेडम यह क्या कर दिया सॉरी वापिस रख दीजेश्यूब हालो कोई लड़की है जो आपन का पीछा कर रही है जोगरे लोगों को लेकर फैक्टरी पहुंच क्रिपाइब कर दो तुम को बाओ देरे लिए और तुम हम लोग को यह बुला के कब आप मैं अड्य बनारे लेको एक्सक्यूज मी किया आज तो तो तुमारा जल्सा है बाए मुझे एक कॉल करना है बॉइफ्रेंट को कॉल करना है तुझhe लगता ये फोन करते ही तेरा बॉइफ्रेंट यहां आकर हमारी धुलाई करेगा और तुझे बचा लेगा तेरा दो मिनिट का टाइम देगा अगर वो इन दो मिन्टों में नहीं आया तो आपन जो बोलेगा तुझे वोइच करना पड़ेगा येस क्या हुआ फोन नहीं उठारे लग या आ आ आ आ आ आ आ आ इंक ये इस बिजी ये सब तुम अपन को मसना अपन ने जो टाइम दिया था वो पूरा हो गया 10 9 8 7 6 5 4 3 4 5 5 5 5 5 6 5 5 6 5 5 6 5 6 5 6 6 6 6 6 6 7 7 8 9 10 10 10 11 12 15 15 14 15 15 16 15 18 16 25 पाइज भुलिए है जडुलिए दुलिए को है अब दो मनुट कर सका गाण बिल्मंधर देड् से लिल्म儲 तेड़े रेषादयोर्ट और विल्मने तेडसर चाहों मिल्मने बार शे लिल्म ग्यूब्स सत्वासर लुच्छ फ्वन्न कैमें मुण आप वरा कर दो दो वरा कर दो लगा कर दो झाल झाल मैंत हुआ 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 है हुआ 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 है को अगर अगर आप उन्हें लोगों को नहीं जानता हैं। भास खथर नाग लोग हैं हो। अब उनकी बात सुन। चला जाए ला हां इसे। अगर उन्हें लोगों को पतनी तो अब उनके साथ सांथ तेरे को भी खतब पर दे अरे यार यह अप उनकी बाद समझता काय को नहीं कौन वो अप उनके परवार को मार देगे तू समझता भाए कौन तू अप उनकी बाद समझता काय को नहीं है वो अप उनके परवार को मार देगे वो इंसान नहीं है जानवर है जानवर आइए कर दो नंबिर येस केप्टन राम एक नंबर नोट करो तेल भी सर मुझे कंप्लीट काल्ड डीटेल्स चाहिए ये सर मैं आपको बताता हम डीटेल मिलते ही मुझे मेल करना है कि येस केप्टन राम नंवीर । मुझे नंबर्स के प्रॉकेशन चाहिए क्प्टन राम नंबर संटाइब प्रिवेट होगा इसले कंवे इसले के वाज़ा वाज रिकर्ड करने यह केशित देडि ज रिपलका एव कर नंवीर । और पता लगाओ किस की अवाज है. Okay, sir. Yes, sir, Namiri. मैंने पता लगा लिया है, sir. अभी वो लेटिटिटुट 13.0441 डिग्री नॉट, sir. Okay. और वोइसमैच? And the voice match is also found, sir. Who is it? Okay. काम तो हो जाएगा ना? आँ, चिंता मत करो, सब हो जाएगा. ये हैं स्टेट के हेल्थ मिनिस्टर. इतने काविल कि हेल्थ की स्पेलिंग तक ठीक से नहीं बोल सकते. चौथी पास जो हैं, पहले ड्रक्स का धंदा करते थे. उसके बाद मेडिकल माफिया के सरगना बनके, दवाईयों का अवयक कारुबार करने लगे. यू समझ लीजे कि पॉलिटीशियन बनने से पहले फुल टाइम कुंडे थे. तुझे मैंने बैठने के लिए बोला क्या? सॉरी, सर. अरे, तू खड़ा क्यों हैं? बैठ जा? शनी काप्रको, पिछले नौ सालों से. कपड़ा काला है, लेकिन दिल एकदम सफेद. ओम नमाहश्यवाई. अरे, बोलना. सर, बात यह है कि वो… इसके कई सारे हॉस्पिटल्स हैं बाप की मरने के बाद. प्रॉपर्टी को लेकर दोनों भाईयों में जगड़ा है, यहां पर सेटल्मेंट करने आया है. भाई, इसमें उसका को हिस्सा नहीं है. मेरा हिस्सा कितना होगा? क्या? अब सुनाने, मैंने हिस्सा कहा. पचास करून मेरी तरफ से. उपर से और 10 क्रोड ले लीजिए. मेरा काम तो हो जाएगा ना सर, थैंकिस सर, यहां आकर बहुत खशी हुई, आपका ऐसान में जिंदगी बनी भूसेटा. जगड़े से मसला आल नहीं होता, आपस में बात कर लो. कॉफी लोगे, ले आओ, जड़ा कॉफी लेके आना. यह क्या, 1000 करोड के प्रापटी में से 900 करोड अपनी बेटी के नाम कर ली है? तुम्हें आतिश बास अंजन अप्पा के पास आने से पहले सौ बार सोचना चाहिया था. अगर शनी का प्रको पड़े तो सर्वनाश हो जाता है. सब खत्म हो गया. ऐसा अन्या है, हमारे साथ मत कीजिए, सर. मेरी बास सुनिये, सर. यह हमारी जिन्दगी भर की कमाई है. प्लीज सर, हमारे साथ इत्साथ कीजिए. बरना हम मुश्किल में पड़ जाएंगे. यह गलत है, सर. देखिए, सर. मैं आपके पास प्याय की उम्मीद लेकर आया था. आपके ऐसा करने से हम पूरी तरह से बर्वाद हो जाएंगे, सर. प्लीज सर. अगर साइन करेगा तो घर जाएगा, बरना. ओम नमश्शिवाय. गलती से भी यह मत सोचना कि तु बच गया. चाहता तो अभी तुझे मौत के घाट उतार देता. कौन है तू? आये सत्यमूर्दी का भाई. तुने मेरे भाई को मारा, तुझे मारके उनकी मौत का बदला जरूर लोगा. यह! ठरी हिम्मत कैसे हुई मुझे धमकाने की? क्या सबूत है तेरे पास बॉल्ड? मेरे भाई की मौत के एक मिरिट बात तुझे उसी नमबर से कॉल आया था, जिस नमबर से मेरे भाई को आया था. जिसने भी तुझे कॉल किया उसका पूरा रेकॉर्ड मेरे फोन में है, मैंने तुझे प्रूफ देनी के लिए फोन नहीं किया, यह बताने के लिए कि तेरी लाइफ में मेरी अंट्री हो चुकी है. तेरी जिन्दगी की ओल्टी के नतीश चिड़ो! तेरी उवक शंभों तुझे संहार्न दोंतों नादं. अब तै था कि कैप्टन राम अपने भाई के कातिलियों को सजा देकर ही चैल लेगा चहरे काफी शक्त कईयों पर था बस वो कड़ी जुड़नी बाकी थी जिससे राम उस मास्टर माइंड तक पहुँच सकता जो I.A.S. सत्यमूर्थी की मौत का असली तोशी था बिजनस टाइकूम, इंडस्टिलिस्ट, टेक्स्टाइल केंग, आदमी एक काम अनेक, शहर के नावी गिरामी हस्तियों में इनका नाम शुमार है उठा, उठा, उठा ये रेगिस्तान में भी हाथ डालता है, तो वहाँ भी पानी निकल जाता है तुम जानते हो, यहाँ क्या हुआ? क्या हुआ? यहाँ दिन दहारे मेरे घर में गोलियां चले हैं और डरा रहा है मुझे कौन है वो? आईए, सत्यमूर्ति का भाई, पैरा कमांडो राम शाह इंडस्ट्रीज और शाह एंपायर के मालिक, अमर्त शाह उसने यहाँ के बहुत बड़ी गलती कर दी आज के बाद वो एक कदम क्या एक इंच भी नहीं चल पाएगा लेट्स पूट एन इंड जो करना है जल्दी करो लेकिन वाइट कॉलर होने के साथ साथ यह हेल्थ मिनिस्टर के पार्टनर भी है अंग्रेजो, मेरा देश छोड़कर चले जाओ लेरा भारत महान, जैहिन बाई उसके बाईक मिल गई है, लगता है उसकोल के अंदर है ठूंडो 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 और जहां मिले उसे वाइट लोग देना नमस्ते, मेरा नाम रीतू है मैं सत्यमूर्थी और अनुरादा सत्यमूर्थी की बेटी हूँ हर माबाब अपने बच्चे को अच्छी बाते सिखाते है मैं हमेशा अपने बापा की एक बात याद रखती हूँ बुरा काम करने के लिए हमेशा सोचना पड़ता है पर अच्छे काम करने के लिए सोचना नहीं पड़ता, पर अपसोस मेरे पापा आज मेरे साथ नहीं है, मुझे उनकी बहुत याद आती है, मैं भी पढ़ाय करूंगी और बढ़े होकर कलेक्टर बनूंगी, और लोगों की फ्री ओफ कॉस्ट मदद करूंगी, ऐसा करूंगी तो पापा हमेशा मेरे साथ रहेंगे, पापा आपकी नन्नी परी हमेशा आपकी असूलों पर चलेगी और एक इमानदार ओफिसर बनेगी, I love you पापा क्या वो तुम्हारी बेटी है? नहीं, वो इनके भाई की बेटी और ये तुम्हारा पती है? कितने बच्चे है तुम्हारे? अभी तो एक भी नहीं, it's too early, अभी हम नहीं चाहते चुप, पगली कहेंगी, तेरी उम्र में मेरे चार गोलू-मोलू बच्चे थे, तु एक से शुरुवात कर ले, मा बनना औरत का धर्म है जूट बोला, अभी शादी नहीं हुए तो क्या हुआ? चल्दी से शादी कर लो और फटा-फट पैमिली प्लैनिंग करो सच कहूं, तेरे होने वाले बच्चे बहुत सुन्दर होंगे बाई चाचू एक प्यारा कमांडो सही निशाना लगाने से कभी नहीं चूपता, वो तुम्हें मार सकता था मगर उसने ऐसा नहीं किया वो सच बोल रहा था, उसने चान बूज कर कप को गोली मारी थी, उसका मकसद क्या है आखिर वो हमसे चाहता क्या है क्यों कर रहा है ये सब क्या उसके साथ इसमें कोई और भी है और इस ए ट्राइंग फो सम एविडिन्स या फिर शाहिद, वो मुझ तक पहुचना चाहता है कबीर को फोन करो कोई ख़बर नाके पे चाय पी रहा है चाय? चाय पी रहा है? क्या चाय पी रहा है? क्या है भुन Cameron फोने उड़ा है भुन तया करो कर दो रिर्से करो ट्रायगेंग हलो हलो कभीर जल्दी वाँ से निकल जाओ हम मैंने काँ जल्दी वाँ से निकल जाओ भागी बाते बाते करेंगा जल्दी करो पूँँट हमारे साथ पंगा लिया है उसने हमारे दिमाग के साथ खेल रहा है छोड़ूंगा नहीं बस इस सूट में तो आप साथ के हीरो लग रहे है आज तो मैं उसे आई लव यू बोलूंगा सुनते ही वो फ्लैट हो जाएगी अल्ड़ बेस्ट हुम आहो बैठो नंदीनी वो आती होगी तुम बैठो ना में पॉपी लाती हूं पॉपी पॉपी प्यार की जंग भी जीत गया वह उस फॉजी से प्यार करती है प्यार मेरी जैसे चिरकोट के लिए बना ही नहीं है मैं स्टेशन जा रहा हूं ट्रेन पकड़ने ममी मैं उठाता हूं आपन नंदीनी से अहां सुन्दर तुम्हारा नाम नंदीनी है और तुम्हारा राज मतलब भसी यह यह एड़ोकेट माचीस वाला के पास जा मेरा नाम हरिश से राज करके आप इस लड़की के लिए फिर से अपना नाम बदलोगे उसके लिए अगर मैं चमण चिंदी से हरिश बन सकता हूं तो इसके लिए क्या मैं हरिश से राज नहीं बन सकता दोस्त इसे द अब यह थी तू मारी बकूडी अब इन्हें कौन समझाए कि यह शकल से चमन चिंदी लगते हैं अब यह कर्टी मारो ओके बाई कि अब बन सकता है कि अब यह चि वह कुड हो थिसमी से अब यह की से ठीज़ के लिए देखर कर दोस्ते हैं कि आसे अब ऐसे तोस्ता है वह बदू़ से बनसे झाल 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 कुछ जसो झाल कुछ जसो कुछ जा। जा प्या को जा! पınई के कुछ कि ईुष सकत bleibt जा हुआ स्वनसEntक हुआ को को कि然後 ह।ाह। हाई श्यार राँ ह। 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 खुल मुझे तू बहुत बड़ी घलाती कर गया है तू जानता है कि मैं कौन हूँ और यह भी जानता है कि मुझे क्या चाहिए तु मुझे धंकी दे रहा है क्या कर लेगा तू कर भी क्या सकता है तेरा भाई आफिसर होकर भी मेरा कुछ नहीं कर पाया अगर तुझे यह लगता है कि मैं डर जाऊंगा तो यह तेरी सबसे बड़ी भूल है जब तुने अपना मूँ बंद रखने का डिसाइड करी लिया है तो तेरे जिन्दा रहने का मेरे लिए कोई मतलब नहीं है पागल है क्या अब रुक जा रुक जा मार मत मुझे मैं बोल रहा हूं रुक जा रुक जा मार मत च्पूज्था रेने रेलेव करें युझे मार मत जानदे लग जानदे लग जानदे लग जान दे लग जानदे त्रिजै तिरी मैं आख का रह सन अब जानदे लग जानदे लग eta जोड़धे ये सब की शुरुवात जेनरिक मेडिसन से हुई, सस्ता इलाज ना मिलने के कारण, जब ड्राइवर की फैमिली ने सुईसाइट किया, तो उससे तुम्हारे भाई को बहुत तकलीफ हुई, तुम्हारा भाई डॉक्टर था, इसलिए वो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने में लग गया, और उस पे बहुत रिसर्च की, अपने पुराने बैचमेट से मिलकर उसने एक रिपोर्ट बनाई, सर, गवर्मन का डेटा ये बताता है, कि महेंगे इलाज की वज़े से लाखों लोगों की मौत हो जाती है, इन आकणों को नीचे लाने का सिर्फ एक ही उपाय है जैनरिक मेडिसन, जैनरिक का मतलब जैनरल, जैनरल यानि सब के लिए, जब भी कोई नई बीमारी आती है, तो इस बीमारी के लिए दवा की खोच शुरू हो जाती है, बड़ी-बड़ी कमपनियां इस रेस में सबसे आगे होती है, और वो उस दवा को अपने नाम पर पेट जैनरिक मेडिसन का एक महिने का खर्चा सिर्फ 10,000 रुपए होगा, आप सोचिए खरीब आदमी का कितना फायदा होगा, अगर दवाई इतनी सस्ती मिलनी लगे, तो फिर कमपनी का क्या होगा, हमारे देश को फार्मेसिटिकल्स हब आप दो वर्ल्ड कहते हैं, दुनिया की 50 से 60 प्रदिशन जैनरिक मेडिसन्स की सप्लाई इंडिया करता है, अगर क्वालिटी अच्छी नहीं होती, तो अमेरिका, जपान और दुनिया के कई छोटे बड़े देश इंडिया से मेडिसन्स नहीं मंगवा थे, तो तुमारा कहना है कि इंडिया कई सारे देशों को जै पर अमल नहीं हो, आज ऐसी छोटी-मोटी बिमारियां, जैसे कि सर्दी, खांसी और बुखार के लिए दवाईयां बहुत महंगी हैं, बड़ी-बड़ी फार्मेसेट्रिकल कंपनियों ने ऐसा चक्रविव बनाया है, जिससे दवाई महंगी हो गए, मैं तो कहूंगा कि जन तुम चल्दी से ये प्रोपोसल तैयार करो, इसका अप्रूवल मैं लूँगा, थैंक्यू सै, मिनिस्टर अंजन अप्रा ने वो रिबोट ली, और मेरे बॉस के साथ मिलकर एक बिजनस डील की, थैंक्यू बाई, मिनिस्टर को सौकरोल में सेट कर दिया, बड़े भाईया, मुझे यहां क्यों बला है सर, गौर से सुनो कलेक्टर, मैं चाहता हूँ कि तुम जेनरिक मेडिसिन के प्रोजेक्ट को भूल जा, मेरी बात सुनो, कम्पनी मुझे शैस दे रही है, चाहो तो तुम्हें भी माला माल बना दू, तुम दूसरी फेलो फिर भी लोगों ने जुनकर अपना नेता बना कर कुर्सी पर बिठाया, और तुम्हें उन लोगों की जरासी भी परवा नहीं है, सर, आप मुझे खलत समझ रहे हैं, मैं ये जनरिक मेडिसिन का प्रोजेक्ट, पैसों के लिए नहीं कर रहा हूँ, जनता की भलाई के लिए कर रहा हूँ, इस द हुआ देंगे, क्या कि हम इंडियन्स जो है ना, फैमिली वैल्यूस पर बिलीव करते हैं, जो कि आज खतम होती जा रही है, बुड़े माबाब बीमार हो जाए, तो बच्चे उन्हें छोड़ते थे, भाईयों में दरार पड़ जाती, वो अलग हो जाते हैं, और इसके सिर् आज पर खर्च होने वाला, कुछ पैसा ही बच जाए, बहुत खुब, इन सबसे लोगों को तो फायदा होगा, मगर तुम्हें क्या मिलेगा, नेक काम करने से आत्मत रिप्ति, तुम जैसे इमानदार लोग आज सडक पर भीग मांग रहे हैं, एक बार फिर सोच लो, बुर पर नहीं आटूंगा, इस जेनरिक मेडिसिन को आम लोगों तक पहुचा के रहूंगा, इस ठील को ठुकराने का अंजाम बहुत पुरा होगा, अंजाम जो भी हो, मैं सामना करने के लिए तयार हूँ, गुड लाग, बाई, सब रहे, सब रहे, सर, एक बुरी खबर है, सत्यमुर्थी आयस ऑफिसर्स के साथ मिलकर हमारे खिलाफ कोई साज़िश कर रहे हमें कुछ करना पड़ेगा सर, जब तुम्हारे भाई ने हमारे सामराज्य को खतम करने की कोशिश की तो हम ने उसे मारने के लिए एक कॉर्पो तुम्हारे भाई के जेल जाने के बाद, हमें लगा शर्म के मारे वो इस बात को भुन जाएगा, वगर ऐसा हुआ नहीं, इसलिए जब वो जेल से छुट कर वापस आया, उसी रात कैसे हो कलेक्टर साहिब, हो, अब तो तु कलेक्टर नहीं रहा, सत्यमूर्थी, अपनी नौकरी वापस पाने के लिए फोन किया है क्या, तो अपनी चाल बाजी और पावर से, मुझसे सिर्फ मेरी कुर्सी छीन सकता है, लेकिन मेरी टिगरी नहीं, यही शिक्षा की ताकत होत जैनरिक मेडिसिन प्रोजेक्ट ज़रूर पूरा होगा, शान्त हो जा, इतना उचलने की ज़रूरत नहीं है, जैनरिक मेडिसिन प्रोजेक्ट से हटाने के लिए तुझ पर जूटा केस लगवाया, मैंने तुझे अंदर किया, नौकरी से निकाला और तुझे शर्मिंदा भी गिया अब तो अपनी जिद छोड़ दे सत्यमूर्थी सुनबे इधर हमारी पावर चलती है हमारा इलाका है ये इलाका जरूर तेरा होगा मगर कानून तेरा नहीं तू क्या मुझे शर्मिंदा करेगा अब तू बस आगया आगे तेखता जा कोट मैं ले जाकर तुझे नं पुछने के लिए किया है तेरी सारी बातेर रेकॉर्ड की जाने है अब इचुप रहने से कोई फाइदा नहीं मिनिस्टर चुप कर सारी बातें अल्रेडी रेकॉर्ड हो चुप है जा यहां से पोर्ट के लिए सिर्फ इतने सुबूत काफी हैं तुझे अलग बोलू क्या तब ही हमने तुम्हारे भाई को जांद से मारने का फैसला किया कौन बोलता है के तु बुड़ा हो चुका है क्या बात है पहले एक नजर इस पर तु ढ़ाल अगर तुने मुझे जेन्रेक मेडिसिंग्स के डॉकुमेंट्स और हार्ट डिस्क दे दी तो मैं चला जाऊँ गहाँ अगर एक मिनिट भी देरी की तो तेरी बीवी बच्चे दोनों खालास तुने सिर्व एक टीबी डेटा दिया है मगर तेरे दिमाग में जो सौ टीबी डेटा है उसका क्या उसे तो क्राश कर रहा ही बड़ेगा ना तेरी मौत के साथ ही जेनरिक मेडिसिन का प्रोजेक्ट भी खत्म हो जाएगा इंसान मर सकता है लेकिन सच नहीं कहानी तो अब शुरू होगी मेरा रामा एका कि अईए मेरा ओाल रामा के साथ जाएध़ जाएध के अईए़ जाएध भी जाएधा जाएबु एस याजएठा पक्राइब को जोडिएव जाएवा इएएप अरबीर? हलो कौन बोल रहा है? तू कौन है ये बता? या फिर अपना नाम बताने से तर लग रहा है? कैप्टन राम मैं वो काल हुजो तेरे बिस्निस का नाम निशान मिटा दूगा अपनी ओल्टी किंती किनना शुरू कर दे आल दे बेस्ट तुम्हारे जैसे कितने आये और कितने गये मेरे जैसे आये होंगे मगर मैं नहीं बहुत जल्द हमारी मुराखात होगी बाबी सब लोग मेहनत करते है ताकि उन्हें अच्छी जिंदीकी मिले मगर तुम्हारे भाईया ने उनके लिए अपनी जान दे दी उन्होंने आज तक किसी को तकलीव नहीं दी मगर उन्हें उन्हें मार डाला राम यह क्या किया तुमने आरियो क्रेजी अब एक मिनिट उको इस बीड़िए अब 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 राम मैं जानती हो कि तुम पर क्या बीत रही होगी पर एक बात का ध्यान रखना बदला लेने से तुम्हारे भाया वापस तो नहीं आ जाएंगे बावी जिन्दगी में दो दिन बहुत जरूरी होते हैं एक जब हम पैदा होते हैं और दूसरा जिस दिन हमें जिन्दगी का मकसद मिलता है आज मैं आपसे एक वादा करता हूँ मेरे भाई की मेहनत साया नहीं चाहेगी आपने सही कहा बदला लेने से मेरा भाई वापस नहीं आएगा लेकिनोंने माफ कर दूँ इतना अच्छा इंसान नहीं हूँ मैं अच्छा नहीं चाहेगी मादेवा यदी मादी अच्छा नहीं तक दो गया पहली बात तो यह है कि मैं तुम्हारे चेरे पर खौफ देखने आया हूँ और दूसरी बात तुम्हें तुम्हारी मात का ट्रेलर दिखाने तुमने दो बड़ी गलतियां की पहले अपने देश से घधारी और दूसरा मेरे भाई की हत्या दोनों की सजा मिलेगी तुमने मेरे भाई का तुम्हार दिया मगर उसके मकसद नहीं और उसे मैं पूरा करूँगा क्या करेगा तु तेरा भाई जब लापता हुआ तभी तुझे समझ लेना चाहिए था कि मैं क्या कर सकता तुने एक ऐसे फौजी से दुश्मनी लिये जो अपने देश के लिए अपने बॉर्डर पर लड़ता है कोई गली का गुंडा नहीं है बहुत आयाशी कर ली तुने लेकिन अब तेरी मात बहुत भयानक होगी इतनी भयानक कि तेरी रूख आप जाएगी तेरी रूख आप जाएगी हारम सर मुझे पता चल गया कि मेरे भाई को किसने मारा और क्यो मारा आप जाएगी आप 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 देखो मैं तुम्हारा गुस्सा जानता हूं और यह भी कि तुम क्या कर सकते हो जल्दबाजी में कोई कि गलत कदम मत उठाना अपना खयाल रखना बी केरफूल ओके अजए आप एक आप कि अबनले को सबना हुआता है हुँ ुँ करेंव जपर करेंव एक कि आपड़ार को एसमैंग टाया है में रिख वाल जुड़ ग्यूंट सुर्प्राइज एल वर्थ तर राम थक्स एपिवर्दे भईया आज इनका भी बद्डे है मुझे पता नहीं कि भाय का जन्म कब हुआ था वो हमेशा अपना बर्थरे मेरे बर्थरे के साथ सलिपरेट करते थे चलिए ना केक काटिये मुझे नहीं आना यह क्या बच्चों जैसी जित क्यों कहर रहे हैं केक काटिये ना वो नहीं आएगा हमारी खुशी के लिए ना सही कम से कम बाहर जो महमान आये हैं उनकी खुशी के लिए तो केक काटिये नीतू मुझे पता नहीं मेरा जन्म कब हुआ मैं अपनी सालगिरा अपने भाई के साथ सेलिपरेट करता हूँ आज वो यहां नहीं है इसलिए मैं सेल अपने तुमने तो कहा था नहीं आओगे एसे अचानक कैसे नहीं आना चीद्या शुकर है आगे उसने कहा तुम्हारे बिना बाहर नहीं आएगा इसने और कौन तुम्हारा भाई जिद पकड़कर बैठा है अब मैं आ गया हूँ तो भाई भी आए ही जाएंगे चांस ही न ऑभाई। बक्रशारश खौना बञा बख चेस्ति है…बस बस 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 और नहीं तेना पेट ब्रद्ध्यूका है और आ थेरा फेट अब तक नहीं भरा किया भूल गया था मेरा पेट भी फर गया है तुम दोनों मिलकर कोई प्लान बना रहे हो ना तो चुप रहे हैं मेरा भी पेट भर ही आपकी बहन ने इतने प्यार से खाना बनाए पेट भर के खाई और सो जाई जब से आपका भाई वापस आया है तब से आप ओवर एक्टिव हो गए हो नहीं ऐसा तो कुछ नहीं है अरे मुझे छोड़के मेरा भाई इतने दुनों बाद आया है उससे बहुत सारी बाते करनी है मुझे हां अरे मुझे फसा कर कहां जा रहे हो इतना मीठा नहीं खाता मैं तो खाओ मुझे यहां फसा दिया छोड़ेंगा नहीं है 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 भाईया ने मुझे कभी अपने से अलग नहीं समझा हमेशा अपना ही एक सामाना है हां बोलो है है क्या हुआ भाईया है भाईया है नहीं दो प्रफभी युद्ग मैं नहीं है है भाईयोर्व क्या हैं बोली है रेतु, रेतु रेतु समझ गई ना, सौरी हम भी तुम्हारी बेटी को मारना नहीं चाहते हैं हमें भी बच्चों से प्यार हैं मगर उससे ज्यादा हमें हमारी जिन्दगी से प्यार है वो भी ना, बाप की बच्ची है छोड़ दो उसे उसके बाप की मौत क्यों हुई, उसे भी समझना चाहिए ना राम को अब तुम्हारे लिए बहतर ये होगा कि जैसा हम कहें वैसा करो वरना तुम्हारी बेटी मारी चाहेगी बोलो क्या करना होगा मुझे गुड, तुम स्मार्ट हो पर तुम्हारे पती में अकल नहीं थी एक घंटे में हमारे गाड़ी तुम्हारे घर के सामने आएगी राम से कव सबूतों के साथ चुपचाप गाड़ी में बैट जाए तुम्हारे पती ने सुिसाइट किया और तुम्हारा देवर एकसिडेंट में मर जाएगा जिसे देश के लिए शहीद होना था वो सड़क पर भी मौत मारा जाएगा उसे पकड़ने का बंदोबस्त हो चुका है जैसे ही वो पकड़ा जाएगा तुम्हारी बेटी तुम्हारे घर पहुच जाएगी रितो वापस आएगी राम अगर तुम गए तुम्हारे वापस आने की उमेद भी खत्म हो जाएगी भावी जब कोई काम पर जाता है तो एक उम्मीद होती है कि वो लोटेगा मगर जब एक सैनिक काम पर जाता है तो उसके घर आने की कोई उमीद नहीं होती है उसे कभी भी कुछ भी हो सकता है कब मर जाए कुछ पता नहीं होता इंसान सैनिक तबे बनता है जब वो देश के लिए मरने को तयार हो और जब हम अपने देश को बजाने के लिए अपनी जान ने उचावर कर सकते हैं तो क्या मैं अपने परिवार को बजाने के लिए अपनी जान नहीं दे सकता हर सैनिक दुश्मन का दिलेरी से सामना करके मैदाने जंग में जंग जीतता है अगर परिवार की बाद आते ही वही बहादुर सैनिक कमजोर पड़ जाता है हम जहां भी हूँ जिस हाल में भी हूँ हमेशे अपने परिवार की सलामती चाहते है रितू वापस आएगी जरूर आएगी जब वो वापस आए उसे ये देना हमारे देश में कितना भी भरष्टाचार के उनों हो जाए है तो हमारा ही देश और मुझे पूरी उम्मीद है जब रितू बड़ी होगी वो अपने तेश के लोगां के लिए जरूर कुछ गाएगी अएगी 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 नमस्ते कैप्टेन राम, आज देश भक्ती और देश प्रेम के बारे में बात नहीं करेंगे, क्यों सांप सूंगया क्या? परिवार के सामने देश का प्यार भीगा पड़ गया ना? मुझे लगा तू शेर की तरह गरशते हुए आएगा लेकिन तू तो गीदर की भादी मेरे सामने आकर खड़ा है जानता है मेरा क्या कहने का मन कर रहा है? चल, साब के सामने सलामी मर! बड़ा आया देश भक्त तू एक पॉलिटिशन है और सैनिक के बारे में इससे जादा नहीं जानता गलती तेरी नहीं है उन लोगों की जनोंने तुझे वोट दिया है उसी के साथ तेरे भाई का जैनेरिक मेडिसिन का सपना और तू दोनों भूम! ओम नमाश्यवाइद! निस्टर राम यह आपके नाम अरेस्ट वरंट है प्लीज कोपरेट कीजिएगा हम जबरदस्ति नहीं करना चाहते है आपका मिलेटरी से कोड मार्शल हो चुका है हमें ओडर मिले हैं कि आपको अरेस्ट करके उनके हवाले कर दें हमार साथ चलिए प्लीज मुझे दो अरशा क्यों का क्या हुआ प्लैन चेंज हुआ है क्या नहीं तुम उसे लाने के लिए पहुँच गए इसलिए तो यहां आया हूँ मगर पुलिस आकर अभी उसे ले गई कहती है कि उसे कोर्ट माशल हो गया वो उसे आर्मी के हवाले करने वाले ये सब क्या चल रहा है मुझे कुछ नहीं बता एक बात तो तै है जब तक लड़की हमारे पास है उसे आना ही होगा सर्थ, अगर कोई भी मुसीबत में हो तो उसे बचाना हमारा कर्टव व्याए तुम्हारे भाई की बेटी, हमारे देश की नाग रिखा है उसे बचाना हमारा कर्टव व्याए तैंक यू सर्थ, जहिन सर्थ, आपके रिजिमेंट के लोग टेक ओवर कर लेंगे, सर्थ आपके एरेस्ट होने के बाद उसमें मिनिस्टर को कॉल किया था लोकेशन? कॉल इस टावर से की गए थी सर्थ, यह टावर चिक पेट मार्केट में है वो फिर से कॉल करेगा, लेट्स वेट सर्थ, वो मिनिस्टर फिर से कॉल कर रहा है लोकेशन बताओ आइधिंक वो एविनियू रोड के पास है हम उसका गीपीएस लोकेशन ट्रैक करें सर् स्टाथ ट्रैकिंग, नमर ट्रैक करो, सर्थ, वो मिनिस्टर को यह इंफरमेशन पास करो, ओके यह सर् हलो, मैं अब यह मार्केट में हो, आते वक्त में खाना लेकर आऊँगा हाँ, बच्ची के लिए कपड़े भी लेकर आऊँगा लेकर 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 आऊँगा लेक्स प्रभस फिर ने उत्या है सारा समान गरा दिया है पुले है पुले है आई पुले आई पुले हालो तुझे क्या लगता है एक तूही समझदार है इस दुनिया में समझधारी का जूस में रोज सुबा पीता हूं मुन्ना मैंने तुझे तेरे ही जाल में फसा दिया पता चला तुझे इसे राजनीती कहते हैं मेरे देशभाग्त अब आगे क्या करना है, तुझे खुद पता है, आजा आजाओ करको अचे खुचे अचें। आजा भाया तूने भी आज ये थाबित कर दिया कि इस दुन्या में तूने भी आज ये थाबित कर दिया कि इस दुन्या में कुट्टों से वफाधार और कोई नहीं अब मेरा सीक्रेट वबन हो गया है तो तुझे क्लोज होना होगा सॉरी मैंने इसे कहा था कि हमेशा बड़ों की बात माननी चाहिए लेकिन देखो ओम नमाह शिवाए जैसा तुमने कहा था मैं अपने साथ सारे डॉक्यूमेंट्स और सबूत ले आया हैं अब अपने वादे के अनुसार रितु को छोड़ दो परिवार में किसी को खोने का गम मैं अच्छी तरह जानता हूं मुझे मार दो पर रितु को छोड़ दो को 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 ओुँ देख पुआ हैं जब भाई हैं झाई एक प्लत अलत अलत ओु नमाणश्या जडरे मैं तुझे इतनी आसानी से नहीं मारूँ गा, तुन्हें मेरे किरेबान में हाथ डालने की गुस्ताखी की है ना, तेरी दॉब, हे, एक तो पहले ही शनी का प्रकोब चड़ा हुआ है, उस पर तु मौद बनकर मंड रहा है, बहुत सदाया तुन्हें अब तुझे पता कि तुन्हें कित से पगदा लिया, तेरा भाई आयस आफिसर और तु आर्मी आफिसर है ना, जुबचाप आम आदमी की तेरा अपनी जिंदगी गुजारता लेकिन नहीं, तुम दोनों भाईयों को देश भक्ति की खुचली जो लगिये हैं कि नहीं? तु अपनी ताकत बॉर्डर पर ही दिखा सकता है, यहां नहीं अगर गरीब बिमारियों से मरते हैं तो मरने देना? उनके जिन्दा रहने से क्या तु जंडे गाड़ेगा? इस देश में सबजियों के दाम महंगे हो जाए तो लोग स्ट्राइक करते हैं, पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ जाए तो लोग स्ट्राइक करते हैं मगर क्या कभी दबाईयों के दाम बढ़ने पर स्ट्राइक करते हैं बॉल नहीं ना? क्योंकि वो डरते हैं अपनी मौत से जो डर उनकी वीकनेस है, वही हमारा बिजनस है, जेनरिक मेडिसिन तेरे भाई का यही सपना था ना? अब तेरे बच्चों को क्या? पोतों को भी नसीब नहीं होगा क्योंकि ये मेरा रचा हुआ चक्र व्यू है, इसे कोई नहीं भेज सकता हे शेल, तू तो भीगी बिल्ली बन गए रहे है तुझे गुस्सा नहीं आ रहा है? गुस्सा दिलाओं में? हमने तेरे भाई को मरवाया उसे मारकर स्यूसाइड का रूप देने वाले हम दुनों है गुस्सा नही आ रहा है, गुस्सा नहीं आ तुझे, बोल तुम चाहे मेरी जान ले लो रिटू को छोड़ दो मुझे तो लगा था कि तू शेर है जुआ निकला भाईया जाने दो इसे मर गया ये छोड़ा देख क्या रभे इसकी पिक्चर खातम कर सारी गोलियां उसके अंदर उतार देना वो कोई आम इंसान नहीं है शेर है पपर्शे पर येका स्व द्टा से केंड़ जा है कि अच्छेर शायलेंट हो गया तो इसका ये मतलब नहीं कि वो ठक गया इसका मतलब वो अगले वार की तयारी कर रहा है मैं चाहता था कि तुम 15 मिनट टेंशन में रहो जानते हो क्यों तुमारी पोल खोलने के लिए जिसे अभी पूरी दुनिया ने दिखा है मैं तो बस नाटक कर रहा था मैं आज तुम दोनों को कुछ दिखाना चाहता हूं ध्यान से सुनना हम सैनिक तुमारे परिवारों की जान बचाने के लिए बॉर्डर पर अपनी जान दाव पर लगा देते हैं तो कोई हमारे परिवार पनाख उठा रहे है तुमने कहा था कि मेरे भाई की बेटी अब तुमारे कबजे में जड़ा चेक करो कोई नहीं उठा रहा ना उठाएगा भी नहीं अगर देश के सैनिक पिकने लगे तो इस देश में कुछ नहीं बचेगा उसके टुकड़े हो जाएंगे लेफटनिंट करनल ने तुमारी मदद की सिर्फ तुम लोगों को एक्सपोज करने के लिए मुझे कोट मार्शल करने के लिए नहीं तुम लोगों की जान बचाने के लिए करफ्यू में भी मेडिकल की दुकान खोली रहती है और तुम लोगों ने मेडिसन का गैर कानूनी कारों बाग बना रखाए आए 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 अब पूरी दुनिया को तेरे बारे में पता चल गया तुझे जिदाकरोनों ने बहुत बड़ी गलती की तु उनको तभी दवाईयां देगा जब वो स्ट्राइक करेंगे वो स्ट्राइक करेंगे सडकों पर उतर कर स्ट्राइक करेंगे मेरे भाई का सपना पूरा होगा मैं किसी देश्त्रोही को चैन से जीन नहीं दोगा वो इमानदार थे इमानदारी से जनता की सेवा की और उनके लिए अपनी जान दी ये मेरे भाई की तरफ से हलो कंट्रोल रूम, हलो कंट्रोल रूम डॉक पे अभी एक गैंग वार हुई है घायल लोगों को हस्पिटल लेकर जाना होगा हमें यहाँ एम्बुलेंस की जरूरत है जितनी जल्दी हो सके डॉक पर पहुचो चलो चलो उठाओ इने चलो जल्दी करो यहाँ से कोई भी गाड़ी भाहर ना जाने पाए ले चलो इनको चलो जल्दी जल्दी करो जितनी जल्दी हो सके एम्बुलेंस लेके पायान, नरसुद वीरद, यहीद, सट्ड़ महावीर, अमभय आपीर, अलवो नहाश्य भाया हो Mr. Anjanappa is the main culprit behind I.A.S. Satyamurthy's Mada I.A.S. officer Satyamurthy के मौत के पीछे कौन कौन था, उसका रास खुल चुका है Mr. Anjanappa is the main culprit behind I.A.S. Satyamurthy's Mada Ritu, दूद पीलो Mammy, चाचु कहा है? चाचु कब आएंगे? चाचा की बारे में जाना है वो वही है, जहां उन्हें होना चाहिए, वहाँ देखो constante थाचु कि वही है चाहु कि बारे जाना ही वही है वहाँ है वहाँड़ने